हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं शॉर्ट ट्रिक में विषम संख्याओं का योग, ठीक है, सम ऑफ ऑड नंबर। तो यहां पर इसका फॉर्मूला लिखा है, एक से एन तक केवल मतलब ओनली ऑड नंबर की बात ही करेंगे, विषम संख्या योग। और फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला होता है एक्स स्क्वायर। अब यहां एक्स क्या है? तो एक्स का मतलब है जितनी विषम संख्याएं पड़ती है, तो जितनी विषम संख्या पड़ेगी उसे हम एक्स बोलेंगे और सम का फॉर्मूला हो जाएगा एक्स का स्क्वायर, ठीक है। अब सम मतलब इवन और विषम ऑड, सम और विषम कैसे निकालते हैं? लास्ट वीडियो जो शॉर्ट ट्रिक की थी उसके अंदर अब मैंने आपको सम और विषम निकालना सिखाया था, एक बार और सिखा देता हूं। तो देखो, एक से लगाकर दस तक कितने सम है और कितने विषम है, तो हम जो गिनती बोलते हैं काउंटिंग एक दो तीन चार, उसमें क्या होता है ऑड इवन ऑड इवन, मतलब सम विषम सम विषम इस तरह से, मतलब विषम सम विषम सम ऐसे चलता है। कहने का मतलब मेरा है कि वो हमेशा पेयर में चलते हैं, जोड़ियों में। मतलब एक से चार की गिनती करूंगा तो दो विषम पड़ेंगे और दो क्या पड़ेंगे, सम पड़ेंगे। एक से दस की गिनती करोगे तो इसका मतलब है दस संख्याएं, तो दस का आधा आधा कर लो कि आधा हो जाएगा सम और आधा हो जाएगा विषम। तो सम कितने हो गए पांच, तो विषम भी कितने हुए पांच, तो सम भी पांच और विषम भी पांच, ऐसे। और आपको बोला था कि अगर कभी कोई विषम संख्या आ जाए लास्ट में, मतलब जैसे एक से पंद्रह तक है, अगर कभी लास्ट नंबर विषम आ जाए और फिर आपको बताना कि इसमें कितने सम है और कितने विषम है, तो मैंने आपको तरीका बताया है, हमेशा जोड़ियां बनाओ, पंद्रह में से एक कम करो पहले, मतलब जोड़ी नहीं बन रही है तो एक को छोड़ दो, तो पंद्रह लास्ट को छोड़ दिया आपने, लास्ट नंबर को समझना। अब कितने बचे फोर्टीन, चौदह। अब चौदह का क्या कर दो, आधा आधा कर दो, तो सम और विषम, तो यहां से फोर्टीन का आधा आधा सम और विषम हो गया। अब क्या करना है, फिफ्टीन जो है लास्ट नंबर हमने छोड़ रखा है वो ऑड नंबर है, विषम संख्या, इस ऑड नंबर को हम अगेन इसके अंदर क्या करेंगे, प्लस करेंगे। तो यहां से जब भी लास्ट नंबर हो वो हमेशा देखना, जब आधा नहीं कर पा रहे हो पूरा, वो हमेशा विषम ही होगा और वो वापस किसके अंदर जुड़ जाएगा, विषम में। तो सम संख्या हुई सात, तो विषम कितनी हुई आठ, ठीक है। अब अपन आते हैं इसका योग कैसे निकालते हैं। एक से दस तक विषम संख्या योग निकालना हो तो जितनी विषम संख्या पड़ी है उसका स्क्वायर कर लो, तो पांच का स्क्वायर, पांच का स्क्वायर कितना हो गया ट्वेंटी फाइव, पच्चीस। अब अगर बात करें एक से पंद्रह तक, एक से पंद्रह तक विषम संख्या योग कितना होगा, तो एक से पंद्रह तक विषम संख्या योग निकालना हो तो विषम संख्याएं कितनी है, आठ है, और आठ का स्क्वायर कर लो तो आठ का स्क्वायर कितना हो गया, सिक्सटी फोर हो गया। ये हो गया विषम संख्या योग। तो सम संख्या योग निकालना हो और विषम संख्या योग निकालना हो तो विषम संख्या में डायरेक्ट स्क्वायर होता है, और सम संख्या के लिए मैंने पिछला वीडियो बना रखा है, वो जरूर देखना कि सात अगर सम है तो इसका गुणा करेंगे नेक्स्ट नंबर से, मतलब सेवन मल्टीप्लाई एट से, तो वो हो जाएगा कितना, फिफ्टी सिक्स, ठीक है। अब देखते हैं इसमें अगर आपको पूछा जाए कुछ लैंग्वेज वाला, अब देखो, अगर पूछा है प्रथम दस विषम प्राकृत संख्याओं का योग क्या होगा, तो इसका मतलब इसमें क्या लिखा है, फर्स्ट टेन ऑड नंबर का सम क्या होगा। तो पहले दस सम विषम, सॉरी विषम संख्याओं का योग करना है। अब हमें दस क्या लेना है, दस विषम संख्या चाहिए, ना कि गिनती दस बोलनी है। तो दस तो हमें विषम संख्या लेनी है, तो हम सीधा सा समझें तो आपको फॉर्मूले में जो एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है वो एक्स का मतलब ही क्या है, जितनी विषम संख्या हो। और सवाल वाला खुद कह रहा है कि कितनी विषम संख्या लो, दस लो, तो इसका मतलब एक्स की वैल्यू तो हमें पता है। तो ऐसे सवाल जब भी आए ध्यान रखना कि आपको विषम संख्या दे रखी है या फिर वहां तक आपको गिनती बोलनी है। तो साफ है प्रथम दस विषम प्राकृतिक संख्या लेनी है, तो दस विषम लेनी है, प्राकृतिक संख्याओं के अंदर लेनी है, मतलब गिनती के अंदर दस विषम संख्या लेंगे तो गिनती बोलेंगे बीस तक। कहने का मतलब ये था। तो x का मान दस आया, अब योग निकालेंगे तो योग कितना हुआ, दस का स्क्वायर, और दस का स्क्वायर कितना हो गया, सौ। ये हो गया आपका आंसर, डन। तो ये था विषम संख्याओं का योग निकालने का तरीका, ठीक है। तो डेली का दो तीन मिनट दीजिए आराम से और मैथ्स की छोटी छोटी मैथ्स रीजनिंग की छोटी छोटी चीजें सीखते रहिए, ठीक है दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन जरूर दबा देना और वीडियो पसंद अगर ज्यादा आ जाए तो शेयर करना मत भूलना, ठीक है, ताकि ऐसे दो तीन दो तीन मिनट की वीडियो अगर आती रहेगी और आप रोज मैथ्स रीजनिंग का कुछ ना कुछ सीखते रहोगे, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में।